दोस्तों आज के वीडियो में हम लैपटॉप pc से व्हाट्सएप कॉलिंग करना सीखेंगे, वो भी वीडियो कॉल आपको कैसे करनी है, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के। बस आप व्हाट्सएप की एप्लीकेशन से बहुत आसानी से व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल कर पाएंगे या फिर ऑडियो कॉल कर, कर पाएंगे। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar tech. तो चलिए दोस्तों चलते हैं डायरेक्टली टॉपिक पर और आपको स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले अपने लैपटॉप या कंप्यूटर पर आपको आना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर आपने पहले से व्हाट्सएप को डाउनलोड किया हुआ है अपने pc पर तो आपको सबसे पहले उसको अनइंस्टॉल करना है, यानी कि डिलीट करना है। और डिलीट आपको कैसे करना है, आपको यहाँ पर स्टार्ट मेन्यू में जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है कंट्रोल पैनल। और जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे इस तरीके से आपके सामने कंट्रोल पैनल आएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते दोस्तों यहाँ पर देखिएगा इस तरीके से आपके सामने प्रोग्राम एंड फीचर आएगा। अगर आपके सामने इस तरीके से नहीं आता है तो आपके सामने हो सकता है इस तरीके से कैटेगरी आ जाए। अगर कैटेगरी भी आता है तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर आपको प्रोग्राम दिख जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके सामने इस तरीके से दिखता है तो आपको सबसे पहले प्रोग्राम एंड फीचर पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर इस तरीके से जितने भी आपके लैपटॉप कंप्यूटर पर जो है एप्लीकेशन इंस्टॉल हैं, डाउनलोड हैं, आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो अगर आपके लैपटॉप में पहले से व्हाट्सएप डाउनलोड होगा तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। जैसे यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर मैं ये ले लेता हूँ, यहाँ पर फ़िलहाल मेरे पास व्हाट्सएप तो नहीं है, लेकिन अगर आपके पास होता है तो आप सबसे पहले उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर चाहे तो आप डबल क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर डायरेक्टली इंस्टॉल यस कर देंगे, या फिर आपको ऊपर दिखेगा अनइंस्टॉल का, जैसे आप अनइंस्टॉल करते हैं यस करेंगे। और सबसे पहले आप अपने लैपटॉप pc से अपने पुराने व्हाट्सएप को डिलीट कर लेंगे। जब यहाँ पर डिलीट हो जाए तो अब आपको यहाँ पर दोबारा से गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है व्हाट्सएप फॉर pc. और जैसे दोस्तों आप यहाँ पर व्हाट्सएप फॉर pc सर्च करेंगे उसके बाद आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से रिजल्ट आएगा और यहाँ पर दिखेगा W W W dot WhatsApp dot com download. यहाँ पर आपको इस तरीके से इसके ऊपर क्लिक करना है और जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वेबसाइट खुलकर आएगी जो कि व्हाट्सएप की ऑफिशियल वेबसाइट है। हालांकि इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली लिंक पर क्लिक करके यहाँ पर आ सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर आएंगे तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपके सामने लैपटॉप दिख रहा है, इसके नीचे आप देखिएगा यहाँ पर आपका लैपटॉप का आ जाएगा व्हाट्सअप डाउनलोड फॉर विंडोज़। जैसे मैं अभी यहाँ पर विंडो यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं इसको सबसे पहले अपने जो है लैपटॉप पे डाउनलोड कर लूँगा। और अगर आप अपने फ़ोन के लिए डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एंड्रॉयड और आईफोन के लिए भी कर सकते हैं, बट अभी हम लैपटॉप कंप्यूटर पर देख रहे हैं तो फिलहाल हमें इसको डाउनलोड करना है विंडोज़ के लिए। तो अभी आपको जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे सबसे पहले यहाँ पर जो है आपका जो है व्हाट्सअप डाउनलोड होना स्टार्ट होना लगेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर व्हाट्सअप हमारा डाउनलोड हो रहा है, बट हमने ऑलरेडी पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो मैं इसको कैंसिल कर लेता हूँ, लेकिन आपको इसको डाउनलोड करना है। चलिए जब आपका डाउनलोड हो जाएगा तो आप यहाँ से डाउनलोड में जाएंगे तो यहाँ पर देखिएगा आप शो इन फोल्डर करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा मैंने पहले से ही अपने लैपटॉप पर इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है। बस आपको इसको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपका यहाँ पर व्हाट्सअप जो है इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा और देखिएगा आपके सामने व्हाट्सअप इस तरीके से ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर देखिएगा आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर थोड़ा सा पेज लोडिंग लेगा और यहाँ पर आपके सामने बारकोड ओपन होकर आ जाएगा। और दोस्तों अब हम इस बारकोड को अपने व्हाट्सएप से स्कैन कर लेते हैं। दोस्तों बारकोड स्कैन करने के बाद यहाँ पर देखिएगा हमारा व्हाट्सएप लॉगिन हो चुका है। अब आपको जिसको भी कॉल करनी है उसका आपको कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर जैसे आप सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे आपको लेटेस्ट वाला जो आपने अपडेट वर्जन डाउनलोड किया था व्हाट्सएप का, उसी में आपको ये वाला ऑप्शंस मिल पाएगा। तो इसलिए मैंने कहा था आपको कि आप जो लेटेस्ट वाला वर्जन है उसी को डाउनलोड कीजिएगा, तभी ये वर्क करेगा। अब यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर वीडियो कॉल का ऑप्शन है और यहाँ पर वॉइस कॉल का भी है। तो जैसे अभी मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर वीडियो कॉल पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिएगा मैंने लैपटॉप अपने लैपटॉप से जो है वीडियो कॉल पे क्लिक किया और जैसे मैंने क्लिक किया अभी यहाँ पर देखिएगा हमारा जो है लैपटॉप का कैमरा ओपन हो चुका है और हमारे जो फ़ोन में है देखिएगा हमारे फ़ोन में कॉल भी आना स्टार्ट हो गया है। अब आप बहुत आसानी से यहाँ पर देखिएगा कॉल रिसीव कर पाएंगे। चलिए मैंने कॉल रिसीव किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी मैं इसका वॉइस को म्यूट कर लेता हूँ ताकि हमें डिस्टर्ब ना हो वीडियो बनाने में। तो यहाँ पर देखिएगा अभी हमारे जो वीडियो है इजीली वर्क कर रही है और यहाँ पर देख सकते हैं आपकी थोड़ा सा मेरे घर पर अभी इंटरनेट स्लो है, इसी वजह से थोड़ा सा वीडियो कट के आ रही है। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ से आप जो है बाकी चीज़ें भी यहाँ पर हैंडल कर सकते हैं और साथ साथ में दोस्तों आप यहाँ पर वॉइस को म्यूट भी कर सकते हैं और यहाँ से कॉल को कट भी कर पाएंगे। अब यहाँ पर हमने कॉल कट करी। अब यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल और दिखाता हूँ कि वॉइस कॉल पे भी क्लिक करूँगा। जैसे क्लिक करता हूँ अब आपकी वॉइस कॉल भी जाना स्टार्ट हो जाएगा। देखिएगा यहाँ पर जो है वॉइस कॉल हमारा जाना स्टार्ट हो चुका है। इसको आप कहीं भी यहाँ पर रख सकते हैं और यहाँ पर देखिएगा कॉल आप रिसीव करेंगे और यहाँ पर देखिएगा कि इसको भी हम म्यूट कर लेते हैं ताकि हमें वीडियो बनाने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर देखिएगा इसको भी आप आसानी से यहाँ पर कर सकते हैं। चाहे तो आप वीडियो कॉल में भी यहीं से स्विच कर सकते हैं बहुत आसानी से। और इस तरीके से दोस्तों आप जो है यहाँ पर व्हाट्सएप के थ्रू जो है अपने डेस्कटॉप pc से इजीली कॉल कर पाएंगे। I hope दोस्तों आपको वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्त यारों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगर आपका कोई सवाल है, क्वेश्चन है तो आप comment कर सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली फेसबुक इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पे ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी तरफ से ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो का अपडेट मिले सबसे पहले।